हेलो दोस्तों दोस्तों आपका job updates and placement preparation channel में स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कशन करने वाले हैं Infosys Interview Experience के बारे में। तो देखिए दोस्तों, मेरे जो ये दोस्त है हसन जी नाम है उनका, उन्होंने आज यानी कि twenty first September twenty twenty one को इन्फोसिस का इंटरव्यू कंप्लीट किया है। तो चलिए देखते हैं उनको कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, कुल मिलाकर उनका इंटरव्यू का टाइम कितना था एंड उन्होंने क्या सजेशन दिए हैं हमारे लिए। तो दोस्तों देखिए, उन्होंने आज सुबह नौ बजे से लेकर नौ बजकर चौबीस मिनट पे अपना इंटरव्यू ख़त्म किया है। उनका इंटरव्यू लगभग बाईस से चौबीस मिनट तक चला था। तो चलिए देखते हैं उनको कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों हसन जी को फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था tell me about yourself. देखिए दोस्तों, उसके बाद उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इंटर्नशिप Experience के बारे में। तो दोस्तों उन्होंने इंट्रोडक्शन में इंटर्नशिप का पॉइंट मेंशन किया होगा या फिर उनके रेज्यूमे में इंटर्नशिप मेंशन की होगी, इसीलिए इंटरव्यूअर ने उनको इंटर्नशिप Experience के बारे में पूछा गया। आफ्टर दैट इंटरव्यूअर ने उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि फाइनल ईयर प्रोजेक्ट। उसके बाद दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछे गए जो कि थे रेज्यूम बेस्ड क्वेश्चन। दोस्तों मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताया है और अभी भी बता रहा हूँ, अगर आपका इंटरव्यू कंप्लीट नहीं हुआ है तो आपको इंटरव्यू से पहले दो या तीन बार अपना resume word and to word पढ़ना होगा। आपने जो भी रेज्यूमे में मेंशन किया है आपको उसी पर ही इंटरव्यू के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में। देखिए दोस्तों ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है जो कि न्यू क्वेश्चन पूछा गया है, इसीलिए आप उसको उस पर भी ध्यान दे देना और प्रिपेयर करके रखना। देन दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया असिमेट्रिक अल्गोरिथम के बारे में। उसके बाद देखिए दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में इन्फोसिस वाले क्वेश्चन करते ही है। और दोस्तों एक्चुअली वहाँ पे तीन टेक्नोलॉजीज़ है जो कि इन्फोसिस प्रेफर करती है पूछने के लिए, एक cloud computing, second artificial intelligence and third machine learning. आपको ये तीनों टेक्नोलॉजी का बेसिक मालूम होना चाहिए, means definition, advantages, disadvantages, future scope and all. Then दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया एनक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन के बारे में। उसके बाद दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि how you manage time in your Covid time. तो देखिए दोस्तों बहुत ही लॉजिकली क्वेश्चन था, अगर आप इसका पॉजिटिव वे में आंसर दे देते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। देन दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि what problem you faced during internship. देखिए ये भी सिचुएशन बेस्ड नहीं बट लॉजिकल क्वेश्चन है कि आपको कौन कौन से प्रॉब्लम आपने फेस किए जब आप इंटर्नशिप एक प्रिपेयर इंटर्नशिप कर रहे थे। उसके बाद दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, are you ready to relocate. And then दोस्तों उनको लास्ट वाला क्वेश्चन पूछा गया जो कि बोनस क्वेश्चन है या फिर हम कह सकते हैं ट्रिकी क्वेश्चन है या फिर पॉजिटिव क्वेश्चन है कि do you have a laptop. तो देखिए दोस्तों जिन जिन लोगों को भी ये क्वेश्चन पूछा गया है उन लोगों को Infosys की तरफ से सिलेक्शन का मेल आ गया है। तो देखिए दोस्तों वो कहते हैं ओवरऑल जो उनका इंटरव्यू था वो एवरेज था और वो वो कहते हैं कि इंटरव्यूअर जो था वो बहुत ही फ्रेंडली था। एंड then दोस्तों उनका जो टोटल ड्यूरेशन था वो 22 मिनट्स का रहा था। एंड then दोस्तों वो नोट बताते हैं, हमें सजेशन करते हैं कि डोंट बी ओवर स्मार्ट. तो देखिए दोस्तों आपको भी जितना क्वेश्चंस आते हैं आप उसके बहुत ही पोलाइटली आंसर दे दीजिए और कॉन्फिडेंटली आंसर दे दीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you.